कि स्वागत है आपका हमारे चैनल डियरेश्ट डिपाइंट में एक बार फिर से तो हम लोग क्या करने वाले हैं फिर से आपके बगल में आपका वेल बटन होगा उसको दबा कर आप अपने मॉबाइल पर नोटिफाइब कर लिजेगा कि जब भी आपको कोई नए वीडियो है तो आपको नोटिफिकरशन आता रहे है और आप उसको देखते रहे हैं और अच्छे से पढ़ते रहे हैं को सब्सक्रा हैं आपका जो फेस्ट जो है वो नौट क्यों किये हो मैं ठीक है उसमें से आपका क्या है कि दा इंफॉर्मेशन आप दिया गया है वो कि बल्कुछ लोगों के लिए ठीक है नौट मोर्दन 17 पर संब्सक्राइब लेकिन आपका 17 से ज्यादा लोग एक रो में नहीं बैठ र आपका जिए जैसे आपका पुर्मेशन देखेंगे खिसमें इन फॉर्मेशन आप क्या दिया गया है किकां यह है कि वास फो टुड़ लैफ्ट जी जो है आपका फो टूड़ लैफ्ट आप जी है बतलब जी के ऑलो जी के दाएं चौर्थे अस्तान पे दो तीन चाथ भी आपका बैठा हुआ है इतना में तो कोई दिक्कत नहीं होना चीए फिट पॉस्चन क्या लेखा है कि आई वास थाट तुदा लाफ टॉफ ए आई जो है वह एक एट तुदा लाफ में बैठा हुआ है ठीक है चली तो आई और एसे तो कोई नहीं इंफॉर्मेशन है नहीं यहां लिख लेते हैं जी आई जो है वह ठाट टुदा लैप्टॉप क्या है ए आपका बैठा हुआ है यहां पर कॉन फॉर्म होड़ है उसके बाद क्या लिकाए सिर्वास नेवरिक और वास सेकेंड तुदा राइट अफ एसी जो है वह वह अले और कीशारी की के लिए आया विकिता है यहां होसकता भी आपका और पॉस्ब्रिट्मारी क्तश्रारी कि नक्सुरी इतgen होके से फिर से आ झो ले लेंगे, और से यहां एक्ट आउर में और किसील को लिए पुल के स्थाल ने? चले पिर क्या लिखा है तो नंबर परसंगे बिविन एच एंड आई वाज इक्वाइट वाज इवाइट वाइट और आई कहने का मतलब है यहां एच और आई आई के बीच में जितना number of people होगा उतना ही आपका क्या है आई और एक के बीच में number of people आरेंज होने वाला है कहने के मतलब दोनों में आपका common क्या है आपका I है तो I है जैसे ही common है तो I आपका middle में हो जागा A आपका left right या पिर H आपका left right एक और इंफर्मेशन उपको यहां क्या मिला का कि बी जो है वो फोटु दा लैप्ट है किसके जी के और यहां दोनों जगा अरेंज है तो हम लोग जी को भी आरेंज कर देंगे कोई दिक्कत नहीं होने वाला कॉमंटर मिल गया एक जो थी इंचार यहां पर आपका जी कोई काम नहीं दो मेरे पास कितना पॉस्विलिटी है मेरे पास दो पॉसलिटी एक के बाद पॉस्टिन स्मय आपका क्या लिखा है यहां पर साथ लोग बैठ रहे हैं उसके बाद F इस तु दा राइट ऑफ जो है आपका वो बी के राइट में कहीं ने के बैठा हुआ है यहां पर भी है तो एक दो थीन चार पाथ छे और यह साथ लोग बैठा है मतलब बी और F का जो प्लेस है वो क्या है वो काउंट नहीं किया गया है ठीक है चलिए फिर लिखाए डी वाज इमीडियेट लेफ्ट ऑफ आई वी जो है वो आई के इमीडियेट लेफ्ट में बैठा हुआ है यहां कंफर्म और आपका डी यहां कंफर्म को दिकत नहीं होने वाला है उसके बाद कोस्ट्स में क्या है वाली वन परसंट वाज तु दा ले लेफ्ट में एक लोग बैठ है यहां तो लेफ्ट में आपका एक लोग डायट है यहां इसके बीच में कितने लोग है हमको वादा नहीं अभी फिलाल में ठीक है उसके बाद दिखा यह वाज फॉर्ट फॉर्ट फ्रॉम दा वन अफ एक्स्ट्रीम इंड मतलब इजो है चौथे अस्थान पर किसी भी इंड से आपका चौथे अस्थान किसी इंड से है या तो लेफ्ट से हो सकता है या फिर आपका राइक हैं वोग क्या करेंगे एक और चीज़ दिखा था कि लिखने लोग अब का आई और एक के बीच में हैं तो आय आपका मिडल में बैठ है और आई और एक विश्में दो लोग है तो आपका आई और एक विश्में भी कितने लोग हो जाएंगे दो लोग हो जाएंगे तो इसमें कोई दिर्कत नहीं है अभी तक मेरा दोनों फिगर सटिस्पाइड हो रहा है अगर पढ़ते हैं और इस भी एंड से आपका चौथ है स्थान पे होना चाहिए वर लेकिन दो तरफ से दोनों तरफ में यह तो तो प्लश्में दोनों इसक्री तो यहां हो सकता है लेकिन इक चीज़ में बताया था क्या कि नौट मोर्दैं 17 पर सब्सक्राइब बतलब 17 से ज्यादा लोग आपका इक रोब में नहीं बैटर सब्सक्राइब हैं लेकिन 17 से ज्यादा नहीं तो हम लोग क्या करें लेकिन 17 इसमें आपका 17 लोग देखते हैं इसलिए यह वाला फिर्ट हो जाएगा अमेसा याद रखेगा जो आपका स्टेट्मेंट दिया गया है आपका सॉलूस्वाइब फिर जो भी कंकूलूजन है वह परसेंट फॉलोग होना चाहिए ठीक है फॉलो हो गया तो आपका पहला दूसरा वाला व्यलत हो जाए आपका सही हो गया अमनों को सिंटेट इन दर रोव मतलब रो में आपका कितने लोग बैठ रहे हैं ठीक है क्या हो जागा आपका दो हो जाए ठीक है उसके बाद कुस्टिंस में कि के वाज इमेडियेट लाफ्ट अफ एल अगर के जो है इमेडियेट लाफ्ट अफ एल हो जाएगा देन हाव मेनी साच अरेंग्मेंट और पॉसिबल ये तो इसका कुस्टिन नहीं लग रहा है क्यों क्यों बढ़ते हम लोग इस समझ में आया और मेरे इसाथ से नेक्स वाला आपका कुस्टिन क्या है नेक्स वाला कुस्टिन में क्या बोल रहा है क्या बोल रहा है कि वह आपका ब्लॉड रिलेशन अलेंज किया है ना उसके आपका कॉस्टिन भी देगा तोफी जो भी होगा वह वह दिवीजिवल होगा मतलब आपके डिवाइड होगा सारी चीज में है सारे आपका पर्सन में डिवाइड होने वाला है तो कॉस्टिन सब्सक्राइब पहले पढ़ लेते हैं वह क्या करता है वह 73 टॉफी जो है वह यू को देता है और यू जो है वह आर का हस्बेंट है तो क्या है कि यू जो है वह आर का हस्बेंट है कि यह पिर सेटीड़ी था और डिया यूसके बाद कि यूप 11 टॉफी ऐ ना किणकों कि रख लिया यू सर लिया 12 यवोह 17 लिखा है वाइला श्मन हेश ऩाल स heated Hai रख dec형 bạn श्रck लिए डीया रखने ब QUE याником का तो जो आपका स्थेस बचा तो श्रीस गारा यह रखो 1993 ना और इस पाकषेट में特ि अप्सपे dose cya the only call inspirator a ॉइम्हीं है यह क्यों आपको घेल धीए घुण 26 वह फ्लेट यहाँ ऑपका seven टॉफी रख ली है तो ही जो है वो सर्वेंड टॉफी मेरे-पास 62 था स्थावें जाएगा सेवेंग इसावेंग घसावें जाएगा तो बचेगा मेरे पास कितना tri 55 अब क्या है यहां पर हमें कि आप साइन टॉफी अर्टु रीमैनिंग तू आप मतलब और को दिया तो फिर यह टॉफी कहा जाएगा आर के पास जैगा तो आपका कितना है आर दें refuse 51 टॉफी 2W मादर मसे की मा को जो है आर जो है 11 टॉफी दिल्ट को दिया घर है इक 16 टॉफी देगा तो पहले 65 था missing करफसर हां शॉड्री एकावन ऽोगा कब जब आपका और आर आपका चारा न्ज कितनाsur capitalist क्या बच्या करेगा वह क्या करेगा वह देगा वी की महा है कॉंस तो भी की महा है तो पच्पन ने से कितना बचांगी कब एस के बाद कि तेरा टॉफी रखने के बाद वो इस को देबी स्थि है किसी की मा इंद एक जर एक करती है कि किसे पास 15 टॉफी आए अगा जो बागी त्स होगा है वो क्या कर रही है भी के पितना को कि रख रही है यह पंदरा टौफी का इसके पिता जोबी होगा इसके पस कितना हो बैद यहां पर दे दिया है तो पिर आपका क्या दिखा है और इसना अपको स्फॉर्म कई एक तो याद हो दो छाहिए वाद को लोग तो यू इसका पुत्र होगा और यू जैसे ही फूत्र होगा तो आल य यह वह क्या है और क्यों है वह क्या है की की पुत्रिया एकसी कुन है और कि प्ता पी यहां पर हो जाएंगे तो आपका फिर आपका बचा किया हो रहा है है पे यूँ वर्ष पर्ष आहले अफियर दाप रिमेनिंग थी विस देड़ा रॉप साइगी ही जो है वो टी की क्या है ती की डाइए टी की डाइटर जैसे ही हो जाएगी उसके बाद कोसस ना लीकी मदर क्या हो जाएगी जिए लिखा गया है कोससित यहां है और यहां क्या हो जाएगी वी आपका यहां और जैसे ही यहां पर हो जाएगी तो पुस्टल्स में यहां पर क्या लिखाता लास्ट वाले में यहां पर लिखाता क्या कि प्रफ के पास कितना है बंदर टुब ऑस की पास कितना था पंदरा अप्ली उसके पास कितना था टोफी उसके पास कितना था चाट तूब मतलब जिसके पास सुरुवाती दौर से टौफी था, तो प्लस बी का मतलब कि I is the wife of B, A into B का मतलब कि I is the brother of B, मतलब कि I is the son of B लिखा गया, ठीक है, पहला वाला क्या लिखा, which of the following is true based on the our blood relation, मतलब ऐसा कौन सा option है, जो इस blood relation को follow करता है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, पहला वाला option उठाएंगे, अब एक पहला वाला option उठाएंगे, तो S plus T minus, sorry, S plus Q minus T, हमको पता होना है यही की last वाले का gender clear नहीं होता, right side वाले का, ठीक है, तो S minus का मतलब क्या लिखा गया, wife, कोई मेरी wife होगी, तो हम उसके husband confirm, मतलब T की wife क्यो है, तो T यहाँ उसका husband confirm हो जाएगा, और plus का मतलब क्या लिखा गया, mother, यह मा, यह wife, ठीक है, यह wife जैसे ही confirm तो यहाँ पर, husband confirm, यह हम यहाँ पर खड़े हैं, यह भी इसका gender आपका mail हो जाएगा, हम यहाँ पर खड़े है, मेरी wife और wife की मा मेरी कौन, mother-in-law, है ना, तो T जो है, S जो है, वो T की mother-in-law होनी चाहिए, तो T यहाँ पर, T की wife क्यों, और Q की मा कौन, S, एंसर आपका च्या होगी, पहना बादा, दूसरा वाला question, what is the difference between the number of toffee kept by R and T, मतलब R और T के पास जो toffee है, उसका difference हमको बताना है, तो भाईया देखिए, R के पास चाहर टॉफी है, और T के पास आपका 20 toffee है, 23 में से चाहर जाएगा, तो बचे का कितना, 19, पर रिकात नहीं, थाड़ वाले में क्या देखा है, what was the number of toffee kept by his uncle, मतलब R के अंकल के पास, कितना नमर अच्टाफी है, तो भाईया, यहाँ, यहाँ, उसकी माँ, उसके मामा भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ, उसके मामा का relation निकल रहा है, तो उसका answer हो रहा है, कितना, यू के पास कितना toffee है, आपका 11 toffee, मतलब 11 toffee, है आपके भी के अंकल के पास, कोई प्रॉब्लम नहीं होना, चीमिने सब समझ में आ रहा है, आप लोग, चलिए, बढ़ते हम लोग, नेक्स कॉस्टिन की हो, नेक्स कॉस्टिन आपका क्या बोल रहा है, हम लोग अब देखते हैं, देखें, नेक्स्ट वाला कॉस्टिन क्या है, एट पर्सन आर सिटिंग एराउंड ए स्क्वार टेबल, तब आठ लोग हैं आपके, और स्क्वार टेबल पे बैठ रहे हैं, फेसिंग दा सेंटर, कोई प्रॉब्लम नहीं, स्क्वार है, स्क्वार पे चार कॉर्नर होता है, चार स्क्वार टेबल पे बैठ रहे हैं, और उसके बाद क्या है, सब के फेसे आपका क्या है, इंसाइड है, तुदा सेंटर, जिसमें से आपका जो भी है, उनका एज भी दिया गया है, और जब एज दिया गया है यहां पे, तो वो बाईस से नीचे होगा, 40 से नीचे होना चाह और आदमी कितने हैं 8 जैसे ही आदमी आपके 8 है तो अगर एज निकालेंगे यहां पर तो आदमी 8 होंगे तो 22 से जादा मतलब एक का 24 होगा 26 होगा 28 होगा 30 होगा 32 होगा 34 36 38 होने वाला है तो एक दो तीन चार पांच शे शाथ आग तीन तीन शे दो आख कनफॉर्म है मेरा यहां पर कि एज भी मेरा हो गया है और यह ऐसा हम नोगी किया है ऊपका ओर्डर में थे बिश में दो दो ए यह का इफ्रेंस है यह भी लिखा गया है तो 22 से जादा और आपकर 40 सिप्शर का मरेंच करना है तो 22 से जादा 24 23 36 37 और38 होने वाला कुछ प्रॉब्लम होगा है हैं दो फिगर मनाते हैं एक फिगर या दो फिगर दो तो पॉसिलिटी देना ही पड़ेगा इस में तो चार कॉर्णर पे सब्का फिस है कहां होगें जाया है इस चरिकार यह पहला वाला पॉसिमिलिटी और दूस्रा वाला पॉसिमिलिटी और इस गुछ और जाया है के लिए लेंगे वी कोश्मस में लग रहा है कि कोश्मस में लिखा क्या कि A is sitting at the corner A जो है कोई नोगे corner पर बैठेगा वह चारों corner पर से कोई नोगे corner पर आपका बैठने वाला है Y is sitting to the immediate left of E और Y जो है वह आपका immediate left of E बैठा हुआ है और उसका age जो है वह आपका 32 year confirm कर दिया है तो वाही का age कितना हो जागा 32 तो दिक्कत नहीं मेरे हसाब से उसके बाद questions में क्या लिखा है कि F is oldest F is oldest मतलब सबसे बढ़ा है and other than a by 10 year and older than a by 10 year मतलब A से 10 साल का बढ़ा होना चाहिए आपका F और F जो है उसका बसे बढ़ा है age में तो यहां तो 38 हो सकता है 36 हो सकता है 36 तो नहीं होना चाहिए मैंने सबसे बढ़ा बोला है difference निकाला है अगर F का उमां 38 है तो यह का उमां 28 हो जाएगा अगी राथ कव मां 36 है तो यह कहने हो जो है पे आपका लिखा है आपका रिस रिटिंस सेकंद के लेफट रह तो और आपका रिफट रह यह आपका सज़्ट लेफट आप न बैक रहा है तो सबम अफ बेस ए clown मतलब एम और जो मेरा एज होगा वो कितना होगा 62 होगा हम लोग को देखना है कि 62 कैसे कैसे हो सकता आगर पढ़ते है पहले के जो है वो आर से चार साल का बड़ा है यह भी कंफर्म होना चाहिए ठीक है उसके बाद एंड इस सुटिंग आपोजिक टुई मतलब एक आपका सबसे चोटा बैठती होगा वो कहां बैठेगा एफ के मिडियेट लैफ में बैठने वाला है मतलब एफ का उम्र कंफर्म है यहां पर कंफर्म है यह यहां पर कंफर्म चलिए उसके बाद में रिखा किया गया है कि आपका बैठ रहा है और एफ के इमिडियेट में आपका बैठ रहा है जो सेकेंड यांगेश्ट है है तो मेरा एफ से मेरा पॉसलिटी निकल रहा है और स्योट इंफर्मेशन भी है है और एफ जो है वह आरके इमिडियेट में अबर नहीं है तो लोग क्या करेंगे एक हम लोग एफ को कॉर्नर पे लेते हैं और एक एक को हम लोग मिडिल पर बात बड़ा बड़े कहीं से लोग कोई दिक्ट नहीं है लेकिन इसके ज्यादा पॉसलिटी या तो कॉर्नर या तो फिर आपके बिडिल होने बारा है तो दो ही पॉसलिटी पे मेरा काम चल जाएगा ऐसा लगराइं मुझे लेकिन आफ यहां पे होगा एक एक आफ आपका यहां होगा जैसे ही होगा तो हम लोग क्या करेंगे एक यहां पर लेकिन लेफ्ट में आपका कॉर्ण बैठ रहा कि यहां पुच्छटा चीज च्छीच क्या भी इंचिए आपका कॉर्ण पर बैठ पर भी कंडि आ यहां न ही होसानी क्ले के एक होले का मैं और अच हम है और मैं को आपका जोंड आपका जोड़केؤ बार्सट होना चाहिए तो बासट किस गिसनिसम्यों कि हो पहला क्या है 62 Нीवाला है दूस्रा क्या है 66 को जोनेगे या फिर आपका 36 को जोनेगे Tika होने वाला मेरा पास वही पास है तो आभाई मेरा उने हुऊगा या घ्क पर उने 지원 34oration मेरा पास निकिन की से इसलिए नहीं होगा प्योंकि यह आपका अधाय सोच जब दूसरे बाद इस अधिस और शटीश है और इस अधिस और नहीं तो इस यहां रहे हो चुपा है अब क्या है कि एन यहां भी हो सकता है एन आप पहना भी हो सकता लिकिन एक बात और रिखाता है कि आप जो है वो एनके से जाट टुद दे लाफ्ट में बैठ एनके और आजो है वह कि एक रहन हो हो जागा च्टे बढ़त अ कर दौम शर्स का सब्सक्राओं ज onion भ्योगेशिया को मुझ करनदी सा अधिब हैं हां पी कर्डिशन नेकर आ होहरा है धूरेक की शर्पेश्esen क्तव क्या मना ऑफ का R यहां पे हो जाएगा Also, एक पॉर्णन पे बैट को पता है इस propor lounge यहां भी full यहां भी full यहां भी t Ephraat नी सब क्ला को लिंटीएट को पता मैं इसाब से अब क्या है कि यहां में बैठ सकता यहां भी और याँ यहां भी बैट सकता है दोनों जग़ा में से कहीं भी बैट सकता है ठीक है चली उसके बाद क्या लिखा है एक और चीज मेरा लिखा था क्या कि वाई जो है वो ऑफ फिस तो वाई और एक लिए आपका दो प्लिस खाली होना चाहिए इमिडियेट नेवर में खाली होना इसलिए यह वाला हो गया गलत हो गया बेर फिगर गैद की और वाय का तो यह वाला तो जाएगा अब लोग क्या करें हो गाँ यहां तो यह इंजिए में में यह अहुआ के सामने आप टर साथ अर जैसे यह आप यहां पर यहां पर जागा यह तो इसका इस साल हो जाएगा इसका था सबसे बारा था इतना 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 हो चुका है लुए और तो हम लोग क्या करेंगे कि यहां पर चौटी पॉर हो जाएगा यहां पर चौटी हो गया है कि और तीस हो गया आपका आप और जैसे ही यहां आप हो जाएगा तो चौवीज आपका क्या हो जाएगा तो टोटल आपका पार रेंज हो चुका यह वह अबला काफी आसान तरीके से मैं आपको बताया है यह दोनों पॉसिबिलिटी लेकर ऐसे इसमें बहुत सारा पॉसिबिलिटी हो जाता लेकिन एक छोटा सा स्योर्स और इंफॉर्मेशन जो है वह हम लोग लेकर बनाया है कहावस सुने होंगे ना आप लोग कि चोड अगर कितना भी लेक दिन का छोड़ी देता है कंफर्म वही है पजल स्टिंग आरेजमेंट में कितना भी बड़ा आपका पजल हो लेकिन एक चोटा प्लू आपको सुलूसन तक ले जाएगा और वही प्लू आपको ढूनना है जिस दिन आप अगर यह प्लू ढूनने में सक्सेस कुल हो गय ठाइक तो माइन अगर फास्ट काम नहीं करता है तो डेली पास पजल बनाओ पास विटिंग आजमेंट बना तो आपका मांद डेली फास्ट काम करने रहे ठीक है चलिए इसके पोस्स पर लिखा क्या गया है एक दो तीन चाल्ट आपका आर है तो आपका आर एस सेकंड तो गौन बैठा हुआ था एंसर क्या हो जाएगा आपका आपका था दूसरा क्या लिखा गया हूं इस दा पॉजिक ऑफ आपको बैठा हुआ तो सेकेंड ओलिट परसंग बैठा हुआ मतलब आपका आप आप दिसकारिज आपके आप चक्ति साल है तो प्राब्लम नहीं होगा चली हुआ जिस्टिन विद्विन तो पर्सटिंग पेट्विन तो यह सबसे बड़ा रहा था आए तो आएंगे लेफ्ट आएंगे लिए इसने में इसने क्लाउग से हैं मात इन्ट्रों बैठा रहा है और वह क्या है आपका वा क्या है कि वाट इस का सम पूछ रहा है तो इसका सम पूछ रहा है तो इसका सम पूछ रहा है तो यह 26 और अब लिए और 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 यह वह से बड़ा है और का तीस और वाई का बटीस वाई वाले तो सही है विकिन आपका आर से छोटा है यह 20 साल का है यह वाला भी गलत हो जाएगा ठीक है चली तो आपका उप्शन में तो दिया गया है आपका वह बोथ वान एंट्टू तो ऑप्शन क्या लगाते हैं बोथ वाला तो अल्लेटी से ही होगा है तो यह रिक्वेस्ट है आप से कि जितना भी आप लोग वीडियो दे यह आपका वाटसर का ग्रूप हो गया जो लोग पढ़ने वाले हैं रियलिटी में जो लोगों के पास जुनूल सवार है पढ़ने का उन लोगों के साथ सेवर करो वीडियो काफी पसंद आएगा मेरे इसाथ से क्यूंकि कम पॉसब्लिटी पे आप कोस्टन का लेवल इंतन सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन बटन ज़रूर दवाएं और सेयर भी दम जम के करें थैंक्यू